पहांग इस्टेट है चार युवर पहाड जंगल जो इन्वाइरोमेंट इधर का है बहुत अच्छा है जो पहाड का जगा इधर का जो हवा होता है हवा बहुत स्वच्छा होता है मलिसिया में अक्सर हम लोग देखते हैं जो पाम पाम का जो पेड होता है वो बहुत इधर लगाते हैं क्योंकि उसी से टेल निकरता है जो खाने के लिए टेल होता है लेकिन बहुत सारे जगह में जिसे पहांग हो गया एक ठंडा सा जगह है तो इधर जंगल भी बहुत सारे है हलो फ्रेंड्स आज मैं मलिसीया पहांग में आया हूँ पहांग इस्टेट कौललमपूर से लंगर से बहुत दूर है इधर का हावा पानी बहुत सोच साप होता है अब यह भी थोड़ा थोड़ा पानी पड़ा कुछ लगबग लगबग एक घंटे पानी पड़ा अक्सर मलेसिया में पानी पड़ता है हवते में एक दो बार तीन बार पानी थोड़ा थोड़ा पड़ता है इसलिए इधर उतना गर्मी नहीं होता है और मलिसिया में अक्सर हम लोग देखते हैं सार के बीच और बीच में भी पेल पहुंदा होता है आप देख सकते हैं चारियोर जंगल है, पहाड है लेकिन ये रास्ते के साइड में मैंने कुछ नारीवर कोकनर देखा इसलिए मैं आपको कोकनर देखाने के लिए मैं अभी मलिसिया का लगवला वो साथ वज रहा है देखे कितना सुन्दर है मन लग रहा है कि तोड़ लूँ तोड़ूँगा तो लोग घुसा हो जाएंगे क्यूंकि दूसरे को प्रोपर्टी में हाथ नहीं डालना चाहिए आप देख सकते हैं कितना नीशे नीचे है हम लोग अक्सर देखते थें इंडिया में और हमार अपना नेपाल में भी बहुत उपर उपर बहुत उपर उपर नारीवर होता था कईसे चठेंगे कईसे टूटेगा लगता था लेकिन इतना मैं नीचे मैं पहली बार देख रहा हूँ कमिंग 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 अभी मेरा फ्रेंड लोग हमारा जो बोस है वो चिला रही है पानी पड़े वाला है कमिंग कमिंग आई वांट टॉच नारीवर्ड कोकनट सोरी कभी कभी मैं मिक्स हो जाता है कमिंग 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 पानी पारा है फ्रेंट लोग, चिला रहा है फ्रेंट लोग अभी अच्छा से वीडियो भी बना नहीं पाया क्यों की